नमस्कार, मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित जीके और जीएस को। जीके जीएस में हम लोग देखने वाले हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन या फिर स्वतंत्रता संग्राम जो है तो उसको देखने से पहले उसका एक बेस तैयार करने के लिए हम लोगों को भारत में यूरोपीय कंपनियों के आगमन को देखना ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम भारत में यूरोपीय कंपनियों के आगमन को पढ़ेंगे और समझेंगे तो ही हम आगे स्वतंत्रता संग्राम को आगे देख करके और उसे समझ पाएंगे। तो इसलिए सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन की भारत में कौन-कौन सी कंपनियां आई और किस तरह से उसने शासन किया, कहाँ पर अपनी कोठियाँ बनाई, कब कब और कैसे कैसे उन लोगों ने व्यापार किया और किस तरह से फिर स्वतंत्रता संग्राम की ज़रूरत पड़ी। तो इन सभी चीज़ों को हम लोग पढ़ते हुए और ध्यान से देखते हुए चलेंगे आगे। तो हम लोग देख रहे हैं भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन। भारत में यूरोपीय कंपनियों के आगमन को अगर देखा जाए तो इससे पूर्व हम जाते हैं और पूर्व में जा कर के देखेंगे कि पहले से ही भारत और यूनान के बीच में क्या होता रहा था कि भारत और यूनान के बीच में व्यापारिक संबंध स्थापित हो चुका था बहुत पहले ही। उसके बाद की बात करें तो सेल्यूकस निकेटर के पराजित होने के बाद से चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा जो यूनान के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित करके और व्यापार किया गया तो उसे भी हम जानते हैं और उसे भी हम देख चुके हैं कि कैसे व्यापार हुआ करता था। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो विदेशी व्यापार की प्रथा अगर हम देखें तो ये बहुत ही प्राचीन काल से चली आ रही है। विदेशी व्यापार विदेशी व्यापार की प्रथा प्राचीन काल से ही चली आ रही है, जिसे हम प्राचीन भारत के इतिहास में पढ़ चुके हैं। मध्यकालीन भारत के इतिहास में भी अगर हम देखें तो उसमें भी आ, अगर देखा जाए तो दक्षिण पूर्व एशिया और यूरोप के मध्य क्या होता रहा था, व्यापार होता रहा था। दक्षिण दक्षिण पूर्व एशिया और यूरोप के मध्य में क्या होता था कि व्यापार होता रहा था। तो इस तरह से अगर देखेंगे तो व्यापार जो है वो बहुत ही पुराने समय से विदेशी व्यापार हमारे देश में होता आ रहा है। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि 15वीं शताब्दी में जब जहाज का निर्माण हुआ, जहाज का निर्माण 15वीं शताब्दी में हुआ, तो उस समय समुद्री यातायात में बहुत प्रगति हुई। समुद्र, जब जहाज का निर्माण होगा तो समुद्री यातायात में तो प्रगति होना ही है, क्योंकि जहाज किसमें, समुद्र में ही चलेगा। तो समुद्री यातायात में बहुत ज़्यादा प्रगति देखने को मिली, जिसके परिणाम स्वरूप स्पेन और पुर्तगाल के जो वासी थे उन्होंने भौगोलिक खोजों का युग शुरू किया। स्पेन और पुर्तगाल, यानी कि सर्वप्रथम देखा जाए तो स्पेन और पुर्तगाल के लोग थे जिन लोगों ने भौगोलिक खोजों को शुरू किया। अपने कार्य में क्या किया कि एकदम असोचनीय कार्य किया और असोचनीय कार्य करके और अपनी प्रगति, अपनी खोज को क्या किया, इन लोगों ने आगे बढ़ाया। इस तरह से अगर देखा जाए तो सोलहवीं शताब्दी में भी हम लोग देखेंगे कि पंद्रहवीं शताब्दी में तो जहाज का निर्माण हुआ और ये लोग जो है वो एक नई भौगोलिक खोजों के तहत खोज में लग गए। लेकिन इसके बाद अगर देखा जाए तो सोलहवीं शताब्दी की अगर हम लोग बात करते हैं तो पंद्रहवीं शताब्दी में जो लोग आए हुए थे व्यापार करने और सोलहवीं शताब्दी में जो लोग व्यापार करने आए थे तो इन दोनों में बहुत अंतर पाया गया। क्यों? क्योंकि पंद्रहवीं शताब्दी में जो लोग व्यापार के लिए आए थे तो वो सिर्फ और सिर्फ व्यापार और वाणिज्य के उद्देश्य से ही पूर्वी देशों की ओर आए थे। लेकिन सोलहवीं शताब्दी में जो भी व्यापारी वर्ग, जो भी विदेशी वर्ग आए तो वो लोग अपने शासन प्रशासन का सहयोग भी उनके साथ में था और साथ ही साथ उन्हें अपने सैन्य सहयोग भी प्राप्त था। तो इस तरह से देखा जाए तो इन दोनों में बहुत अंतर हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि चौदह सौ सत्तासी ईस्वी में कब, तो चौदह सौ सत्तासी ईस्वी में बार्थोलोम्यू डियाज जो थे, इन्होंने अफ्रीका महादेश के दक्षिणी किनारे में कैप ऑफ गुड होप की खोज की थी। किसने? तो चौदह सौ सत्तासी में एक पुर्तगाली थे, तो पुर्तगाली यात्री थे बार्थोलोम्यू डियाज, जिन्होंने अफ्रीका महादेश के दक्षिणी किनारे में कैप ऑफ गुड होप की खोज की थी। इसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि पुर्तगाल और स्पेन वासियों ने भौगोलिक खोजों का युग शुरू किया। तो पुर्तगाल और स्पेन वासियों को देखेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले अगर किसी ने खोज शुरू किया तो वो स्पेन के लोग थे, स्पेन वासी थे। इसी क्रम में स्पेन वासियों के क्रम में देखेंगे कि चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में कोलंबस, जो कि भारत के समुद्री मार्ग की खोज में निकला था, जो कि भारत के समुद्री मार्ग की खोज में स्पेन से निकला, लेकिन ये भारत ना पहुंच करके अमेरिका पहुंच गया। ये भारत ना पहुंच करके अमेरिका पहुंच गया और अमेरिका के समुद्री मार्ग की खोज इसने की। जैसे कि हम लोग आ, आ, सभी लोग बचपन में ये चीज़ पढ़े होंगे कि भारत की खोज किसने की, तो अमेरिका की खोज किसने की। तो ऐसा नहीं है कि ये कहीं पे गुम हो गया था और तब इसे खोजा गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर बात यह है कि समुद्री मार्ग की खोज की गई थी, यानी कि कोलंबस ने अमेरिका के समुद्री मार्ग की खोज की थी कि यूरोप स्पेन से किस मार्ग से, किस समुद्री मार्ग से अमेरिका जाया जा सकता है, और वास्को डी गामा ने खोज किया था कि किस समुद्री मार्ग से भारत आया जा सकता है। तो कोलंबस जो है वो भारत के लिए निकला था, लेकिन कहाँ पहुँच गया था? अमेरिका पहुँच गया था। और इसी क्रम में हम लोग वास्को डी गामा को देखेंगे तो वास्को डी गामा जो है तो ये चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा जो कि पुर्तगाल का रहने वाला था, 14 मई चौदह को ये कहाँ पर पहुंचा? तो भारत के भारत के पश्चिमी घाट पर, भारत के पश्चिमी घाट पर ये कालीकट में पहुंचा। कहाँ पर पहुंचा था? कालीकट में पहुंचा था। तो वास्को डी गामा 14 मई चौदह को भारत के पश्चिमी घाट कालीकट पर उतरा और ये किसकी सहायता से? तो एक कहा जाएगा कि पथ गुजराती पथ प्रदर्शक था जिसका नाम अब्दुल मनीद था। क्या था? अब्दुल मनीद था। इसके पथ प्रदर्शन में जो वास्को डी गामा है वो कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। तो ये चीज़ ध्यान में रखने वाली चीज़ है। इसके आगे भी अगर देखा जाए तो वास्को डी गामा वो पहला आदमी था जो कि कहाँ भारत की धरती पर पहुंचा था समुद्री मार्ग से, और इसकी ही देन है कि बाकी के और देश भी भारत में व्यापार करने के लिए आने के लिए इच्छुक हुए। और सबसे पहले व्यापार के लिए भी कौन आया था? तो वास्को डी गामा ही आया था। लेकिन वास्को डी गामा जब भारत आया था तो क्या उस समय यह अपने सैन्य प्रशासन के सहयोग से आया था? तो जी नहीं। 15वीं शताब्दी में जो भी लोग आए थे वो लोग सिर्फ और सिर्फ व्यापार करने के उद्देश्य से आए थे। वास्को डी गामा जब भारत आया तो वो अपने, जैसे कि कहा जा सकता है उसको कि इसके आने जाने में जितना खर्चा लगा होगा, वास्को डी गामा के आने जाने में जितना भी खर्च लगा होगा उसका 60 गुना यहाँ से कमा करके गया था। कितना गुना? तो सीधे सीधे 60 गुना यहाँ से कमा करके गया था वो, एक दो नहीं बल्कि पूरे के पूरे 60 गुना कमा करके गया था। और यही कारण रहा कि उनका जो ध्यान है वो भारत की ओर आकृष्ट हुआ और भारत में व्यापार करने के लिए बहुत सारी विदेशी कंपनियां भी भविष्य में सामने आई। हम लोग भारत में पुर्तगालियों के आगमन को देखेंगे अब, क्योंकि अब यूरोपियों के आगमन के बाद हम लोग अब एक एक करके यूरोप के कौन-कौन से देश भारत में आए तो उसके आगमन को यहाँ पर देखेंगे। तो इस क्रम में सबसे पहले कौन सा देश आया था भारत में? तो पुर्तगाली आए थे। भारत में सबसे पहले पुर्तगालियों ने प्रवेश किया था और सबसे पहले व्यापारी भी पुर्तगाली ही थे। तो इस तरह से देखेंगे कि भारत में पुर्तगालियों के आगमन को हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो अभी हम लोग देखें कि 14 मई चौदह को वास्को डी गामा जो है वो भारत में आया। वास्को डी गामा भारत में आया और भारत के पश्चिमी घाट के कालीकट बंदरगाह पर वह उतरा था। किस पर? तो कालीकट बंदरगाह पर वो वहां पर उतरा था। इसके बाद देखेंगे कि उस समय वहां का शासक जो था वो हिंदू शासक जमोरिन था। हिंदू शासक जमोरिन ने क्या किया, कालीकट बंदरगाह पर वास्को डी गामा का स्वागत किया और वास्को डी गामा का स्वागत तो जमोरिन ने किया, लेकिन वहां पर जो पहले से ही आ, अरब के जो व्यापारी वर्ग बैठे हुए थे, जो वहाँ पर पहले से थे अरबी लोग, उन लोगों ने नए वास्को डी गामा यानी कि नए पुर्तगाली वास्को डी गामा का वहाँ पर क्या किया कि विरोध प्रदर्शन किया। लेकिन जमोरिन की कृपा से क्या हुआ कि वो विरोध में सफल नहीं हो पाए और वो लोग वास्को डी गामा का कुछ नहीं कर पाए। इसके आगे देखेंगे कि चौदह में तो वास्को डी गामा आया सबसे पहले, दोबारा यानी कि दूसरा पुर्तगाली कौन आया, दूसरा जो कहा जाएगा कि द्वितीय पुर्तगाली अभियान जो है वो किसके नेतृत्व में हुआ था, तो वो Pedro Alvares Cabral, Pedro Alvares Cabral के नेतृत्व में 1500 ईस्वी में हुआ था। तो द्वितीय बार, सबसे पहले बार वास्को डी गामा भारत आया, लेकिन उसके बाद दूसरी बार भारत कौन आया, तो पेड्रो अल्वारेज कैब्राल 1500 ईस्वी में भारत आया। ये भी क्या था, पुर्तगाली था। इसने क्या किया कि इसने अरबों के एक जहाज को पकड़ा। अरब के जो थे वहां पर पहले से, तो उन लोगों की क्या किया कि उसके एक जहाज को पकड़ा और जहाज पकड़ने के बाद से इसने क्या किया कि ये जो हिंदू शासक जमोरिन है, जमोरिन को इसने क्या कर दिया, गिफ्ट में दे दिया। अरबों के जहाज को पकड़ लिया और जमोरिन को क्या कर दिया, गिफ्ट में दे दिया। जब जमोरिन को इसने गिफ्ट में दे दिया तो जमोरिन तो भाई उसको रख लेगा, क्योंकि उसको तो गिफ्ट मिला है तो वो तो उसको रख लेगा, तो जमोरिन इसको रख लिया। अब जब जमोरिन रख लिया तो अरब, अरब के जो व्यापारी वर्ग थे उन लोगों में और पेड्रो अल्वारेज कैब्राल के बीच में युद्ध हुआ। अब इन दोनों के बीच में क्या हो गया, यहाँ पर युद्ध हुआ। जब इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ तो इसमें ये पता चला कि पुर्तगाली जो है वो जीत गया और ये अरबी जो है वो हार गया, अरबी यहाँ पर हार गया। अब इसके आगे जब अरब यात्रियों को हराने के बाद से अब पेड्रो अल्वारेज कैब्राल जो है उसने कोचिन तथा केन्नानोर के शासकों के साथ में मित्रता कर ली। उसको ऐसा लगा यहाँ पर रहते रहते अब उसको क्या हो गया कि यहाँ के परिवेश के बारे में पता चलने लगा, और परिवेश के बारे में जब पता चला तो उसने क्या बोला कि बोला कि चलो अब यहाँ पर क्या करते हैं हम लोग, मित्रता करते हैं, यानी कि अब छोटे-छोटे जो भी राजा लोग हैं या फिर छोटा-छोटा जो भी राजवंश है, क्षेत्रीय राजा जो है, उन लोगों के साथ में क्या करते हैं, मित्रता करते हैं। तो इसने क्या किया कि कोचिन और केन्नानोर के शासकों के साथ में मित्रता कर लिया। चलो भाई अब मित्रता कर लिया। अब इसके बाद इसको ये चीज़ समझ में आया कि यहाँ पर जो क्षेत्रीय राजा हैं इनका आपस में जो विवाद है उसका फायदा उठाना चाहिए। हम लोग शुरू से अभी तक जो इतिहास पढ़ रहे हैं तो उसमें तो हम तो यही तो देखते आ रहे हैं ना कि जो भी राजा हैं उनका आपसी विवाद ही रहता है। तो आपसी उन लोगों का जो विवाद है तो उसका फायदा उठाने के बारे में किसने सोचा? तो पेड्रो अल्वारेज कैब्राल ने सोचा। इसने सोचा कि इनके बीच में जो आपसी विवाद है इसका फायदा उठा करके कोई भी यहाँ पर शासन कर सकता है। तो उसने ये चीज़ सोचा, कुछ गलत तो नहीं सोचा उसने, क्योंकि ऐसी यहाँ की परिस्थिति थी कि कोई भी यहाँ पर आकर के और इनके आपसी विवाद का फायदा उठा करके शासन कर सकता था। और यही तो हुआ, अंग्रेज जब भारत में आए तो यही तो हुआ, उन लोगों ने आपसी विवाद का फायदा उठाया और यहाँ पर आकर के खुद ही यहाँ के शासक बन बैठे। तो इस तरह से इसने कहा कि क्षेत्रीय राजाओं को आपस में जो भी विवाद है तो इसका क्या किया जाएगा कि फायदा उठा करके यहाँ का शासक बना जा सकता है, यहाँ पर शासन किया जा सकता है। उसने ऐसा सोचा। इसके बाद देखेंगे हम लोग कि फिर से दोबारा वास्को डी गामा भारत में आया। दोबारा वास्को डी गामा भारत में कब आया? तो 1502 ईस्वी में आया। पहले कब आया था? तो चौदह में आया था। और दूसरी बार कब आया? तो 1502 ईस्वी में, यानी कि चार साल के बाद फिर से वास्को डी गामा यहाँ पर आया। वास्को डी गामा जब यहाँ पर आया 1502 में, तो 1503 ईस्वी में इसने कोचीन में अपना प्रथम दुर्ग बनाया। क्या बनाया? 1502 में वो यहाँ पर आता है और 1503 में क्या करता है कि अपना कोचीन में एक नया दुर्ग स्थापित करता है, क्योंकि अब दुर्ग हो गया, किलाबंदी उसका करवा दिया, तो अब यहाँ पर उसका क्या हो जाएगा, अधिकार क्षेत्र हो जाएगा। तो इसने क्या किया कि कोचीन में अपना प्रथम दुर्ग बनवाया। तो इस तरह से यहाँ तक देखें हम लोग। अब देखेंगे कि पुर्तगालियों ने पूर्वी जगत से यूरोप में व्यापार करने के लिए एक एकाधिकार पत्र 1505 ईस्वी में जारी किया। एकाधिकार पत्र 1505 ईस्वी में जारी किया, जिसके तहत तीन वर्ष के लिए गवर्नर रखने की बात कही गई। तीन वर्ष के लिए गवर्नर गवर्नर रखने की बात कही गई। इस प्रक्रिया में पुर्तगाल के प्रथम वायसराय जो कि भारत में आया वो कौन था? तो फ्रांसिस्को दी अल्मेडा था। कौन था? फ्रांसिस्को दी अल्मेडा, जो कि 1505 ईस्वी में आया और 1509 ईस्वी तक भारत में रहा। इसके बाद देखेंगे हम लोग तो दूसरा पुर्तगाली वायसराय, दूसरा पुर्तगाली वायसराय जो कि भारत आया तो वो अल्फांसो द अल्बुकर्क था। अल्फांसो द अल्बुकर्क को हम लोग देखेंगे तो इसने 1509 में तो ये भारत आया और 1510 में इसने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीत लिया।
क्या किया? 1509 में अल्फांसो द अल्बुकर्क, जो कि पुर्तगाल का दूसरा वायसराय था जिसे भारत भेजा गया था, तो वो 1509 में भारत आता है और 1510 में क्या करता है कि बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा को जीत लेता है सबसे पहले। उसके बाद ये कोचीन को अपना मुख्यालय बनाता है। अब धीरे-धीरे यहाँ पर ये अपने साम्राज्य को स्थापित कर रहे हैं। तो अब ये क्या कर रहा है, यहाँ पे कोचीन को अपना मुख्यालय बनाया। आगे देखते हैं हम लोग कि इसने यहाँ पर क्या किया कि अब साम्राज्य को जीतना प्रारंभ कर दिया, अपना मुख्यालय भी यहाँ पर बना लिया। तो इस कारण से पुर्तगाली साम्राज्य का भारत में वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है? तो अल्फांसो द अल्बुकर्क को कहा जाता है। पुर्तगाली साम्राज्य का भारत में वास्तविक संस्थापक अल्फांसो द अल्बुकर्क को कहा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछता है कि हाँ, अल्फांसो द अल्बुकर्क के बारे में कि वास्तविक संस्थापक कौन था पुर्तगाल का, तो वो कौन था? अल्फांसो द अल्बुकर्क था। फिर यहाँ पे पूछ देता है कि प्रथम वायसराय कौन आया था, तो फ्रांसिस्को डी अल्मेडा था, जो कि 1505 से 1509 तक यहाँ पर रहा। अब देखेंगे हम लोग कि 1530 ईस्वी में जो कोचीन को मुख्यालय बनाया गया था, तो कोचीन से मुख्यालय गोवा स्थानांतरित कर दिया गया। 1530 ईस्वी में मुख्यालय जो कोचीन बनाया गया था तो उसको कहाँ, तो गोवा स्थानांतरित कर दिया गया। अब ये लोग यहाँ पर प्रदेश को जीतने का क्रम जारी रखे हैं। तो इसी क्रम में 1534 में बसीन को जीत लिया गया और 1535 में दीव को पुर्तगालियों के द्वारा जीत लिया गया। तो देख रहे हैं हम लोग कि 1530 में अपना मुख्यालय ये लोग ट्रांसफर कर दे रहे हैं कहाँ पर, तो गोवा में। 1534 में बसीन को जीत रहे हैं और ठीक एक साल के बाद में 1535 में दीव को जीत ले रहे हैं। ये लोग अपने अधिकार वाले क्षेत्र में, यानी कि अब कुछ क्षेत्र ऐसा था जहां पर पुर्तगालियों का अधिकार हो गया था और ये अपने अधिकार वाले जगहों पर अब क्या करते थे, एक टैक्स लेते थे, सुरक्षा कर लेते थे। क्या लेते थे? सुरक्षा कर, जिसको कार्य व्यवस्था कहा जाता था। जिसको क्या कहा जाता था? कार्य व्यवस्था कहा जाता था। अब यहाँ पर आकर के ये लोग अधिकार कर लिए, कुछ जगहों को जीत लिए। जगहों को जीतने के बाद से क्या किया, अब जो इनके अधिकार क्षेत्र में आता था वहां पर एक सुरक्षा कर लेते थे ये लोग, और सुरक्षा कर का क्या नाम था, तो कार्य व्यवस्था नाम था। आगे देखते हैं यहाँ पर हम लोग कि अब 1542 ईस्वी में, 1542 ईस्वी में एक पुर्तगाली आता है सेंट जेवियर।
1542 में एक पुर्तगाली आया सेंट जेवियर, जिसका काम ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना था। ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना सेंट जेवियर का काम था। ये किसी व्यापार के उद्देश्य से नहीं बल्कि धर्म प्रचार के उद्देश्य से भारत में आया था। इस प्रकार से हम लोग देखेंगे कि गोवा के क्षेत्रों में उसी समय जबरदस्ती लोगों को ईसाई धर्म कबूल करवाया गया और बहुत से ईसाई धर्म को मानने वाले लोग गोवा में आज भी मिल जाते हैं। तो जो भी हमारे यहाँ ईसाई धर्म के लोग हैं तो वो इसी क्रम में क्या ईसाई धर्म में यानी कि धर्म परिवर्तन करा के और ईसाई में उन्हें बदला गया था, तो वही लोग ईसाई धर्म के हैं। और इसका श्रेय जो है वो सेंट जेवियर को दिया जाता है, जो कि 1542 में भारत में आया था। हम लोग देखेंगे कि उद्देश्य क्या था पुर्तगालियों का। ये भारत में आए तो थे लेकिन इनका क्या उद्देश्य था इस चीज़ को देखेंगे। तो इनका पहला उद्देश्य जो था वो था मसाला व्यापार पर एकाधिकार, यानी कि ये चाहते थे कि ये मसाले का व्यापार करने के लिए भारत में आते थे और भारत से यहाँ से मसाले को ले जा कर के और अपने देशों में बहुत ही कीमती दामों पर उसको बेचा करते थे। तो मसाला व्यापार के लिए ये भारत में आते थे, तो इनका जो था कि मसाला व्यापार पर हमारा एकाधिकार हो, यानी कि दूसरा कोई उस पर अधिकार ना करे, मसाला व्यापार सिर्फ और सिर्फ हमारे साथ ही हो, यानी कि सिर्फ और सिर्फ पुर्तगालियों के साथ ही हो, ऐसा पुर्तगालियों का सोच था, ऐसी उनकी मंशा थी। तो इनका जो उद्देश्य था पहला तो मसाला व्यापार पर एकाधिकार था। दूसरा देखेंगे कि जब इनका धीरे-धीरे मसाला व्यापार पर एकाधिकार होने लगा तब अब इन लोगों ने सोचा कि धर्म का प्रचार किया जाए। तो अब ये लोग ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार में लग गए। धीरे-धीरे मसाला व्यापार पर एकाधिकार भी होने लगा और ईसाई धर्म के अब प्रचार में ये लोग लग गए। अब ये दोनों तो इनका उद्देश्य था कि ये लोग मसाला व्यापार करेंगे, उस पर एकाधिकार करेंगे और ईसाई धर्म का प्रचार करेंगे, तो ये दोनों इनका उद्देश्य था। आगे देखते हैं कि जब उत्तरार्ध में यानी कि कुछ समय जब बीत गया तो उत्तरार्ध में इन लोगों की क्या मंशा थी कि यूरोप तथा पूर्वी जगत, यूरोप तथा पूर्वी जगत, जैसे कि हम लोग यूरोप और पूर्वी जगत की बात करते हैं तो ये इंडिया का ग्लोब हुआ और ग्लोब में हम लोग देखेंगे कि यूरोप अगर यहाँ पर है तो भारत जो है वो कहाँ है, यहाँ पर है। तो इस तरह से ये चीज़ देखा जा सकता है कि यूरोप से ये किस दिशा में पड़ रहा है, तो पूरब दिशा में पड़ रहा है। ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया।
तो यूरोप से भारत जो है वो पूरब की ओर पड़ रहा है, इसलिए इसे पूर्वी जगत कहा गया। इसे क्या कहा गया? पूर्वी जगत कहा गया। और भारत से यूरोप जो है वो पश्चिम की तरफ में पड़ रहा है, इसलिए इसे क्या कहा गया? पश्चिमी देश कहा गया। इसीलिए इसे पश्चिमी देश कहा गया। तो यूरोप तथा पूर्वी जगत के संपूर्ण व्यापार पर एकाधिकार हो, यानी कि अब सिर्फ मसाले का ही व्यापार नहीं रह गया था, अब संपूर्ण व्यापार पर एकाधिकार चाहिए। किसको? पुर्तगालियों को। अब वो चाहते थे कि सिर्फ मसालों का ही नहीं, बल्कि अब क्या किया जाए, अब जितना भी व्यापार है, जो भी वस्तुओं का व्यापार होता है, तो वो अब हम ही करें और दूसरा कोई व्यापार ना करे। तो इस तरह से इनका उद्देश्य था और इसी उद्देश्य से ये भारत में व्यापार करने के लिए आए थे। तो भारत में पहले मसालों के व्यापार के लिए आए, जब मसालों का व्यापार बढ़ने लगा तो इनका धर्म प्रचार होने लगा, और धर्म प्रचार जब होने लगा तब उसके बाद अब उनको क्या चाहिए कि पूरा का पूरा व्यापार क्षेत्र अब इनके ही हाथों में होना चाहिए। देखते हैं कि जब भारत में पुर्तगाली आए यहाँ पर, तो यहाँ पर आए तो कुछ ना कुछ तो अपनी प्रथा यहाँ पर दे करके गए होंगे, अपने यहाँ का कोई चीज़ तो यहाँ पर भी योगदान दिया होगा उन लोगों ने। तो यहाँ पर देखते हैं कि उनकी देन क्या है, क्या चीज़ उन्होंने यहाँ पर दिया, क्या चीज़ वो यहाँ पर छोड़ करके चले गए। तो देखते हैं गोथिक स्थापत्य कला। गोथिक स्थापत्य कला जो है वो पुर्तगालियों की ही देन है, यानी कि ये एक तरह से पुर्तगाली स्थापत्य कला है जो कि पुर्तगालियों की देन है। और गोथिक स्थापत्य कला का प्रचलन जो है वो पुर्तगालियों के द्वारा ही भारत में किया गया। इसके आगे देखेंगे कि जहाज निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस, आलू की खेती, तंबाकू की खेती, ये सब जो है वो पुर्तगालियों के द्वारा ही दिया गया है। यानी कि जहाज का निर्माण पुर्तगालियों की देन है, प्रिंटिंग प्रेस भी पुर्तगालियों की ही देन है। आलू की खेती, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या आलू भारत का है? तो नहीं, आलू भारत की खेती नहीं है। आलू जो है वो कहाँ की खेती है? तो ये पुर्तगाल की खेती है, आलू पुर्तगाल की खेती है। तंबाकू जो है ये भी पुर्तगाल की ही खेती है, तंबाकू भी पुर्तगाल की खेती है। तो ये पुर्तगाली, पुर्तगालियों की देन है। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि भारतीय जड़ी बूटियों तथा औषधिक वनस्पतियों पर प्रथम ग्रंथ लिखा गया और उस प्रथम ग्रंथ का प्रकाशन, क्योंकि अब प्रिंटिंग प्रेस तो आ गया है, तो प्रथम ग्रंथ का जो प्रकाशन है वो पंद्रह ईस्वी में गोवा में किया गया। और ये किसके द्वारा लिखा गया था? तो यूरोपीय विद्वानों के द्वारा लिखा गया था। तो भारतीय जड़ी बूटियों तथा औषधिक वनस्पतियों पर प्रथम ग्रंथ जो कि यूरोपीय विद्वानों के द्वारा लिखा गया था वो पंद्रह में गोवा में प्रकाशित हुआ। आगे देखते हैं कि ईसाई धर्म का अकबर के दरबार में प्रवेश।
किसने करवाया था? तो फादर इक्वाविया और मॉन्सरेट ने करवाया था। तो अकबर के दरबार में ईसाई धर्म का जो प्रवेश है ये भी किसकी देन है? तो ये भी पुर्तगालियों की ही देन है। तो ये किसके द्वारा करवाया गया था? तो फादर एक्वाविया और मॉन्सरेट के द्वारा करवाया गया था। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं तो पुर्तगाली अब हम लोग देख लिए, अब इसके बाद डचों को देखते हैं। अब हम लोग देखेंगे भारत में डचों को। तो भारत में डचों को देखते हैं कि भारत में डचों का आगमन हुआ। डच जो थे वो हॉलैंड निवासी थे और इन्हें हॉलैंड को नीदरलैंड भी कहा जाता है। डच हॉलैंड निवासी थे और इन्हें और इसे नीदरलैंड भी कहा जाता है, यानी कि नीदरलैंड के निवासी भी थे। प्रथम डच नागरिक जो कि भारत में आया था, तो प्रथम डच नागरिक जो कि भारत में आया था वो कार्नेलियस डहस्तमान था, जो कि पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में भारत में आया था। और उसके बाद देखा जाए कि यहाँ पर ये आया, इसने भी वही किया व्यापार वगैरह। और उसके बाद से ये देखा जाएगा कि 1602 ईस्वी में हॉलैंड की संसद ने एक प्रस्ताव पारित किया, जिस प्रस्ताव के तहत डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो 1602 ईस्वी में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। इसके बाद देखेंगे कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसका पतन कैसे होता है। तो इसका पतन सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में हो गया। और क्यों हुआ? क्योंकि अंग्रेजों और डचों के बीच में वेदरा का युद्ध हुआ, जिसमें अंग्रेज विजयी हुए और डच क्या हो गए? पराजित हो गए। तो डच पराजित हो गए तो डचों को भारत छोड़ करके जाना पड़ा और अंग्रेजों का यहाँ पर अधिकार हो गया। और अंग्रेजों का इस वेदरा के युद्ध में नेतृत्व रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। आगे हम लोग इन लोगों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इसमें देखेंगे कि इनका पतन कैसे हुआ। तो सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ। अंग्रेज और डच के बीच में क्या हुआ? युद्ध हुआ, जिसे वेदरा के युद्ध के नाम से जानते हैं। और अंग्रेजों का नेतृत्व उस समय रॉबर्ट क्लाइव ने किया था। अंग्रेज विजयी हुए और डच क्या हो गए? हार गए। और इसलिए इन्हें क्या होना पड़ा कि भारत छोड़ करके जाना पड़ा। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि अब डचों के द्वारा भारत में स्थापित प्रमुख कोठियाँ कौन-कौन सी हैं। तो कौन-कौन सी कोठियाँ थी यहाँ पर ये देखते हैं, महत्वपूर्ण कोठियाँ कौन सी थी। तो 1605 ईस्वी में मसूलीपट्टनम जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है।
1610 ईस्वी में पुलिकट, जो कि तमिलनाडु में है, 1616 सूरत गुजरात, सोलह कोचिन केरल, सोलह कासिम बाजार, सोलह पटना और सोलह में ही बालासोर में इन लोगों ने अपनी कोठियाँ स्थापित की थी। तो इस प्रकार से हम लोग देखेंगे कि 1605 में सबसे पहली कोठी मसूलीपट्टनम, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है, तो ये सबसे पहली कोठी स्थापित की गई थी डचों के द्वारा। तो 1605 में, इसके ठीक पाँच साल के बाद में, कितने साल बाद, तो पाँच साल के बाद में देखेंगे तो पुलिकट तमिलनाडु में एक कोठी और स्थापित की गई। उसके ठीक छः साल के बाद देखेंगे, पाँच के बाद से कितना, छः साल के बाद देखेंगे तो सूरत गुजरात में क्या किया गया, कोठी स्थापित किया गया। इसके बाद हम लोग देखेंगे तो सोलह में बाकी की चारों कोठियाँ स्थापित की गई, जो कि कहाँ पे, तो कोची, कासिम बाजार, पटना और बालासोर में स्थित थी। तो इसमें हम लोग एक ट्रिक देख लेते हैं कि मुसु पुसु, मुसु पुसु कोका पटबा, मुसु पुसु कोका पटबा, तो ये महत्वपूर्ण कोठियां हैं, इसको देखेंगे। मुसु पुसु कोका पटबा 1605 से शुरू होता है, 1605 में, इसके बाद फिर इसमें पाँच ऐड करेंगे 1610, फिर छः ऐड करेंगे 1616, और उसके बाद एक ही बार हम लोग किसमें चले जाएंगे तो सोलह में, यानी कि 16 तो रहेगा ही, फिर से सिक्स और इसका आधा थ्री यहाँ पर, तो सोलह में बाकी ये सब, तो मूसू पुसू कोका पटबा, तो इसको याद रखेंगे। मूसू पुसू कोका पटबा, मूसू मसूलीपट्टनम, पुसू से पुलिकट, सु से सूरत, को से कोचिन, का से कासिम बाजार, प से पटना और बा से बालासोर। तो इस चीज को याद रखेंगे। तो इस तरह से हम लोग डचों को भी देख लिए, और डचों को देखने के बाद से अब हम लोग यहाँ पर अंग्रेजों को देखेंगे कि अंग्रेज भारत आए तो कैसे क्या हुआ। अब हम लोग देख रहे हैं भारत में अंग्रेजों के आगमन को। अंग्रेजों के आगमन को अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं। तो जब वास्को डी गामा और कोलंबस ने समुद्री मार्ग की खोज की और इसके बाद जब यहाँ से व्यापार शुरू हुआ तो पूरब की ओर व्यापार करने के लिए यूरोप के सभी देश उत्कृष्ट हुए, यानी कि अपनी अपनी उत्सुकता को दिखाने लगे। किस लिए? तो पूरब में व्यापार करने के लिए। क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को बताया कि पूरब में व्यापार का मतलब क्या होता है कि इंडिया यहाँ है और यूरोप यहाँ स्थित है। यूरोप जो है वो यहाँ है। अब यहाँ से ये कैसे हो रहा है? पूरब में आ रहा है। ये क्या हो जाएगा? ये इंडिया हो जाएगा और ये यूरोप हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि ये यूरोप हो गया, ये इंडिया हो गया, तो इंडिया यहाँ से पूरब में पड़ रहा है। तो पूरब से व्यापार का मतलब यही हुआ। और ये इंडिया के लोग इसे क्या कहेंगे? पश्चिमी देश कहेंगे। क्या कहेंगे इसे? पश्चिमी देश कहेंगे। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि पूरब की ओर व्यापार करने के लिए क्या हुआ कि इन लोगों का मन बना कि चलो भाई पूरब में अब व्यापार करते हैं। पूरब में इंडिया और इंडिया के साथ में कुछ और भी छोटे-छोटे देश यहाँ पर हैं जिस पर अंग्रेजों ने अपना आधिपत्य कर लिया था। तो उस समय यानी तत्कालीन समय में इंग्लैंड के जो राजा थे वो हेनरी सप्तम थे और उनके पुत्र थे हेनरी अष्टम। इन दोनों का पूरब के साथ व्यापार करने का मन बना और इन लोगों ने क्या दिखाई? उत्सुकता दिखाई। क्या दिखाई? उत्सुकता दिखाई। किस लिए? तो पूरब से व्यापार करने के लिए उत्सुकता दिखाई यहाँ पर। इसके आगे देखते हैं कि 1599 में, 1599 में लंदन का एक दल था मर्चेंट एडवेंचर्स, इसने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। क्या की? अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। और जैसे कि सबसे पहले इसकी स्थापना जो है वो ब्रिटेन में हुई। कहाँ पर हुई? ब्रिटेन में हुई। और प्रारंभ में इसमें 217 साझेदार थे। तो इसमें देखते हैं कि 1599 में लंदन के एक दल मर्चेंट एडवेंचर्स ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। और इसके बाद देखेंगे हम लोग कि 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में एलिजाबेथ टेलर प्रथम, जो कि उस समय क्या थी, महारानी थी इंग्लैंड की, उन्होंने एक एकाधिकार पत्र जारी किया और उस एकाधिकार पत्र में क्या था, तो पूरब से व्यापार करने की अनुमति प्रदान की गई थी और ये अनुमति मात्र पंद्रह वर्षों के लिए थी। मात्र पंद्रह वर्षों के लिए एक एकाधिकार पत्र में क्या किया गया था कि तत्कालीन रानी एलिजाबेथ टेलर प्रथम के द्वारा क्या किया गया था कि एकाधिकार पत्र जारी किया गया था और उस एकाधिकार पत्र के जरिए पंद्रह वर्षों तक ब्रिटेन के लोग जो हैं वो भारत में व्यापार कर सकते थे और ये अधिकार पत्र 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को जारी किया गया था। अब आगे देखते हैं हम लोग कि 1608 ईस्वी में ब्रिटेन का शासक जेम्स प्रथम था। इसने अपना एक राजदूत भेजा। राजदूत का नाम था कैप्टन हॉकिंस, जो कि एक सरकारी कर्मचारी भी था और व्यापारी भी था। और कैप्टन हॉकिंस के साथ में विलियम फिंच भी भारत आया। विलियम फिंच वो है जिसने अनारकली के दंत कथा का उल्लेख किया है। विलियम फिंच कौन है? तो विलियम फिंच एकमात्र व्यक्ति है जिसने अनारकली के दंत कथा का उल्लेख किया है। तो यहाँ पर देखेंगे कि 1608 ईस्वी में ब्रिटेन का राजा जो था वो जेम्स प्रथम था, सम्राट जेम्स प्रथम था। इसने अपना एक राजदूत भेजा और राजदूत जो था वो कौन था? कैप्टन हॉकिंस था, जो कि सरकारी कर्मचारी और व्यापारी भी था और इसके साथ विलियम फिंच भी आया। ये लोग आए थे किस लिए? तो सूरत में कारखाना खोलने की अनुमति प्राप्त करने के लिए जहांगीर के दरबार में गए थे। जहांगीर ने कैप्टन हॉकिंस को अंग्रेज खां या फिरंगी खां की उपाधि दी थी, यानी खान की उपाधि दी थी किसने? तो जहांगीर ने कैप्टन हॉकिंस को खान की उपाधि दी थी, जिसे अंग्रेज खां या फिरंगी खां भी कहा जाता है। जहांगीर ने क्या किया था कि ये अनुमति लेने के लिए आए थे, जहांगीर ने अनुमति दे दिया था और इनका पहला स्थायी कारखाना जो है वो सूरत में खोला गया था। पहला कारखाना याद रखना है कि अंग्रेजों का मसूलीपट्टनम में खोला गया था, लेकिन वो स्थायी कारखाना नहीं था, वो अस्थायी कारखाना था। लेकिन पहला स्थायी कारखाना जो है वो कहाँ पर खोला गया था? तो सूरत में खोला गया था 11 जनवरी 1613 ईस्वी को। 11 जनवरी 1613 ईस्वी को कहाँ पर खोला गया था? तो सूरत में खोला गया था पहला स्थायी कारखाना। एग्जाम में इसका ऑप्शन 1612 भी दे तो भी टिक कर देना है, अगर 1613 ऑप्शन में ना हो तो।
तो यहाँ पर देखते हैं कि पहला कारखाना सूरत में स्थापित किया गया, जिसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी रखा गया। ईस्ट इंडिया कंपनी क्यों? क्योंकि यूरोप से इंडिया जो है वो ईस्ट साइड में पड़ता है और इंडिया है, इसलिए इसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी रखा गया। प्रारंभ में इसके साझेदार जो थे वो कि कौन थे? तो 217 साझेदार थे और पहला गवर्नर थॉमस स्मिथ था। पहला इस कंपनी का जो गवर्नर था वो कौन था? थॉमस स्मिथ था। और ईस्ट इंडिया कंपनी के पहले साझेदार जो थे वो 217 साझेदार थे। इसके बाद देखेंगे कि 1611 ईस्वी में सबसे पहला कारखाना जो है वो मसूलीपट्टनम में लगाया गया, जो कि अस्थायी कारखाना था। अभी बताया गया है कि अस्थायी कारखाना था। 1613 ईस्वी में स्थायी कारखाना लगाया गया था और 1611 ईस्वी में अस्थायी कारखाना मसूलीपट्टनम में लगाया गया था, जो कि सबसे पहला कारखाना था अंग्रेजों के द्वारा। और यहाँ पर क्या चीज़, व्यापारिक कोठी या फिर व्यापारिक कारखाना लगाया गया था। ये कारखाना जो है वो कहाँ पर लगाया गया था? तो मसूलीपट्टनम, जो कि दक्षिण पूर्व समुद्री तट में पड़ता है। और इसके लिए किससे मंजूरी ली गई थी? तो विजयनगर साम्राज्य से मंजूरी प्राप्त की गई थी यहाँ कारखाना लगाने के लिए। विजयनगर साम्राज्य में उस समय अरविंदु वंश का शासन था और शासक वेंकट द्वितीय थे। तो वेंकट द्वितीय से अनुमति प्राप्त करके और दक्षिण पुत्र पूर्वी समुद्र तट पर मसूलीपट्टनम में पहला व्यापारिक कोठी या फिर पहला कारखाना स्थापित किया गया था, जो कि अस्थायी कारखाना था। पहला स्थायी कारखाना कब? तो 1613 ईस्वी में, सॉरी सोलह हाँ सोलह सौ तेरह ईस्वी में सूरत में स्थापित किया गया था। 1613 ईस्वी में सूरत में स्थापित किया गया था। इसके आगे हम लोग देखेंगे कि जेम्स प्रथम ने व्यापारिक संधि के लिए अपना एक राजदूत भेजा था। व्यापारिक संधि के लिए एक राजदूत भेजा था जिसका नाम थॉमस रो था। थॉमस रो 1818 सितंबर 1615 ईस्वी में जहांगीर के दरबार में आया और वहां पर आकर के तीन वर्ष उसने व्यतीत किए। कितने वर्ष? तीन वर्ष जहांगीर साम्राज्य में व्यतीत करने के बाद से 1618 ईस्वी में वो क्या हुआ, यहाँ से विभिन्न जगहों पर व्यापार करने की अनुमति प्राप्त करके और वापस गया। साथ ही साथ गुजरात के सूबेदार खुर्रम, जिसे बाद में शाहजहां के नाम से गद्दी पर बैठाया गया, तो खुर्रम से उसने क्या किया कि व्यापारिक कोठी स्थापित करने का फरमान जारी करवा करके और ले गया, फरमान जारी करवा के ले गया। तो टॉमस रो जहांगीर के दरबार में कब आया था? तो 18 सितंबर 1615 ईस्वी को आया था और जहांगीर के दरबार में तीन वर्षों तक रहने के बाद 1618 ईस्वी में ये वापस लौट करके गया और विभिन्न जगहों पर क्या किया कि व्यापार करने के लिए अनुमति प्राप्त करके गया। तो तैंतीस ईस्वी में पूर्वी भारत में सबसे पहला कारखाना उड़ीसा में लगाया गया। सबसे पहला कारखाना पूर्वी भारत में उड़ीसा में लगाया गया, जो कि हरिहरपुर और बालासोर में लगाया गया था। कहाँ कहाँ? तो हरिहरपुर और बालासोर में लगाया गया था। इसके आगे हम लोग देखेंगे कि सोलह ईस्वी में मद्रास शहर की स्थापना हुई और इसमें किलाबंदी करके फोर्ट सेंट जॉर्ज नामक क्या क्या किया गया कि फोर्ट बनाया गया, किलाबंदी करके फोर्ट सेंट जॉर्ज नामक फोर्ट बनाया गया, जिसे व्हाइट टाउन के नाम से भी जाना जाता है, जिसे व्हाइट टाउन के नाम से जाना जाता है। वर्तमान में ये जो व्हाइट टाउन है, इसमें तमिलनाडु विधानसभा तथा अन्य सरकारी भवन स्थापित है। तमिलनाडु विधानसभा और अन्य आधिकारिक भवन जो है वो इसी व्हाइट टाउन में क्या है, स्थापित किए गए हैं। ये देखेंगे कि पंद्रह सौ इक्यावन में, सॉरी पंद्रह सौ नहीं, सोलह सौ इक्यावन में शाह शुजा जो कि बंगाल का नवाब था, उसने एक फरमान जारी किया और फरमान के तहत तीन हजार रुपये वार्षिक कर पर बंगाल में अंग्रेजों को व्यापार करने की अनुमति दे दी। यानी कि उसने कहा कि सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में शाह शुजा जो कि बंगाल का नवाब था, उसने क्या किया, एक फरमान जारी किया और बोला कि बंगाल में आप लोग क्या कीजिए, व्यापार कीजिए, आप लोग बंगाल में व्यापार कीजिए और उसके बदले में साल का तीन हजार रुपये दे दीजिएगा, यानी कि एक साल का तीन हजार रुपये मुझे ला करके दे दो और बंगाल में जैसे मन वैसे व्यापार करो। तो इसने क्या किया कि तीन हजार रुपये वार्षिक कर पर बंगाल में व्यापार करने की अनुमति दे दी। आगे देखते हैं कि सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में औरंगजेब ने क्या किया, बंगाल में व्यापार करने की अनुमति दे दी। अब पहले तो शाह शुजा जो कि नवाब था उसने दिया, अब औरंगजेब ने दे दिया। औरंगजेब के अंडर में बंगाल आता था, तो अब औरंगजेब ने क्या किया, अब औरंगजेब भी अनुमति दे दे रहा है कि चलो जाओ जाके बंगाल में व्यापार करो, तो ये भी बंगाल में व्यापार करने की अनुमति प्रदान कर देता है। इसके पहले हम लोग सोलह सौ इकसठ में देखेंगे कि पुर्तगाल की राजकुमारी थी कैथरीन, उसका विवाह इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय के साथ में हो गया।
और इसके बदले में पुर्तगाल के जो राजा थे वो दहेज में बम्बई शहर दे दिए। बम्बई शहर जो था वो पहले पुर्तगालियों के अधीन था, तो ये राजा क्या करते हैं, पुर्तगाल के राजा की दहेज में चार्ल्स द्वितीय को बम्बई शहर ही दे देते हैं। यानी कि पहले आए बम्बई पे अधिकार किए और बम्बई अब उनका हो गया, और उसके बाद से बोले कि चलो बेटी की शादी कर रहे हैं, दहेज में पूरा बम्बई शहर उठा के दे देते हैं। इन लोगों का तो राज था कि हाँ बम्बई शहर ही उठा करके दे दिए, तो बम्बई शहर उठा करके दे दे रहे हैं ये। इसके कहेंगे कि इंग्लैंड के जो ये सम्राट थे चार्ल्स द्वितीय, तो चार्ल्स द्वितीय ने सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में, सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में, जैसे कि सोलह सौ इकसठ में इनकी शादी हो रही है, सात साल के बाद सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में ये दस पौंड पर बम्बई को ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दे रहे हैं। यानी ये बोल रहे हैं कि बम्बई ईस्ट इंडिया कंपनी को बोल रहे हैं कि इसको तुम लोग रखो, तुम लोग इस पे शासन करो, व्यापार करो, जो करना है सो करो, लेकिन क्या करो कि दस पौंड वार्षिक दे दिया करो। तो इन्होंने क्या किया कि दस पौंड पर ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या दे दिया, बम्बई शहर दे दिया। और उस समय तत्कालीन गवर्नर जो थे वो गोराल्ड ऑगियर थे। कौन थे? गोराल्ड ऑगियर उस समय के तत्कालीन गवर्नर थे, जिन्होंने बम्बई नगर की स्थापना की थी। तो सवाल यहाँ पे बनता है कि बम्बई नगर की स्थापना किसने की थी? तो गोराल्ड ऑगियर ने बम्बई नगर की स्थापना की थी। तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि बम्बई जो है भाई अब दहेज में लिया दिया जा रहा है, तो ये चीज़ को भी हम लोग देख लिए। अब देखते हैं कि सोलह सौ अंठानवे में बंगाल का सूबेदार था, सूबे बंगाल का सूबेदार अजीम उस शान था। कौन था? अजीम उस शान। उसने सूतानाती, कालीघर और गोविंद नगर को किसको दे दिया, यानी कि उसकी जमींदारी बारह सौ रुपये में अंग्रेजों को दे दी। क्या किया? सोलह सौ अंठानवे में बंगाल का सूबेदार अजीम उस शान जो था उसने सूतानाती, कालीघर और गोविंदपुर की जमींदारी जो है वो बारह सौ रुपये में अंग्रेजों को दे दिया। बाद में चल करके भविष्य में जॉर्ज चार्नॉक ने इसे कलकत्ता का रूप प्रदान किया। इसे क्या किया? कलकत्ता का रूप प्रदान किया। किसने? तो जॉर्ज चार्नॉक ने कलकत्ता का रूप प्रदान किया। इसके बाद देखते हैं कि जॉर्ज चार्नॉक ने क्या किया कि सूतानाती में एक फोर्ट की स्थापना की। क्या की? फोर्ट की स्थापना की, जिसे विलियम फोर्ट के नाम से, यानी फोर्ट विलियम के नाम से जाना जाता है। सूतानाती में एक फोर्ट की स्थापना की, किलाबंदी करवाया, जिसे विलियम फोर्ट या फिर फोर्ट विलियम के नाम से जाना जाता है।
इसके बाद 1700 में कंपनी के निदेशकों ने बंगाल को मद्रास प्रेसिडेंसी से अलग कर दिया, यानी कि पहले बंगाल प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी दोनों एक ही में आती थी, यानी कि बंगाल जो था वो मद्रास के अंतर्गत ही रखा गया था। लेकिन 1700 ईस्वी में कंपनी के निदेशकों ने क्या किया कि बंगाल प्रेसिडेंसी को मद्रास प्रेसिडेंसी से अलग कर दिया और इसके प्रथम गवर्नर जो है वो विलियम हजेज बने। कौन बने? विलियम हजेज बने। इसके बाद से देखेंगे कि 1707 ईस्वी में फर्रुख सियार ने बिना व्यापार यानी बिना कर के व्यापार की अनुमति प्रदान कर दी। यानी कि जैसे कि बंगाल में पहले तीन हजार रुपये वार्षिक कर पर व्यापार करने की अनुमति प्रदान की गई थी, लेकिन फर्रुख सियार ने क्या बोला? बोला कि नहीं, फ्री में, नो टैक्स, कोई टैक्स नहीं लगेगा, चलो व्यापार करो। इस प्रकार से क्या हुआ कि धीरे धीरे करते करते जो व्यापार से जो भी जैसे कि जो टैक्स आता था वो साम्राज्य को अब धीरे धीरे मिलना बंद हो गया, जिससे साम्राज्य धीरे धीरे कमजोर होता चला गया। और उसके बाद की कहानी हम लोग आगे देखेंगे ही कि क्या हुआ उसके बाद। तो यहाँ पर बिना टैक्स की क्या कर दी कि व्यापार करने की अनुमति प्रदान कर दी फर्रुख सियार ने। तो इस प्रकार से अंग्रेजों का आगमन हम लोग देख लिए। हम लोग अब देख रहे हैं भारत में फ्रांसीसी कंपनियों के आगमन के बारे में। तो भारत में फ्रांसीसी कंपनियों के आगमन को जब हम देखेंगे तो यहाँ पर ये चीज़ देखेंगे कि एशिया माइनर के रास्ते भारत में थल मार्ग की खोज हुई। तो इस चीज़ को समझते हैं कि ये क्या चीज़ है। तो उस समय फ्रांस के तत्कालीन शासक जो थे वो लुई फोर्टीन थे, यानी कि लुई चौदहवें थे। और लुई चौदहवें के अथक प्रयास से भारत में आने वाले जो भी आ, धर्म प्रचारक लोग थे या फिर जो भी घूमने के लिए भारत में आते थे, तो उन लोगों के लिए एशिया माइनर के रास्ते भारत में थल मार्ग की खोज की गई और ये लुई चौदहवें के अथक प्रयास से संभव हो पाया। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि सोलह ईस्वी में लुई चौदहवें के मंत्री थे कोलबर्ट। लुई चौदहवें के मंत्री थे कोलबर्ट। तो कोलबर्ट के अथक प्रयास से सोलह ईस्वी में भारत में क्या हुआ कि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी को सरकार की तरफ से विशेषाधिकार तथा वित्तीय संसाधन भी प्राप्त था, इसलिए फ्रांसीसी जो कंपनी थी वो एक सरकारी कंपनी थी। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो एक सरकारी कंपनी थी, क्योंकि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी को सरकार की तरफ से विशेषाधिकार तथा वित्तीय संसाधन दोनों की प्राप्ति थी। इसके आगे हम लोग देखेंगे कि सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में फ्रैंक कैरो के द्वारा सूरत में प्रथम कोठी स्थापित की गई। फ्रैंक कैरो के द्वारा सूरत में क्या की गई? एक प्रथम कोठी स्थापित की गई, यानी कि फ्रांसीसियों की प्रथम कोठी जो है वो सूरत में स्थापित की गई थी। फ्रांसीसियों की प्रथम कोठी सूरत में स्थापित की गई और अंग्रेजों की पहली स्थायी कोठी सूरत में स्थापित की गई थी और प्रथम कोठी मसूलीपट्टनम में स्थापित की गई थी। तो मसूलीपट्टनम की कोठी जो थी वो अस्थायी थी और यहाँ फ्रांसीसियों में हम लोग देखेंगे कि सूरत में प्रथम कोठी की स्थापना की गई थी। इसके बाद देखेंगे कि दूसरी कोठी इसकी मसूलीपट्टनम में बनाई गई थी। दूसरी कोठी कहाँ पर? तो मसूलीपट्टनम में। सोलह सौ चौहत्तर में फ्रांसीसी मार्टिन ने क्या किया कि वॉलिको, वॉलिकोंडापुरम के सूबेदार शेर खां लोधी से, किससे? तो वालिकोंडापुरम के सूबेदार से खां लोधी से पुदुचेरी को प्राप्त कर लिया। पुदुचेरी को क्या कर लिया? प्राप्त कर लिया और बाद में उसे पौंडोचेरी का रूप दिया। उसे क्या दिया? पौंडीचेरी का रूप दिया। और यहाँ पर उसने क्या किया कि कारखाना लगवाया, यानी कि कोठी लगवाई और किलेबंदी करवा करके फोर्ट का निर्माण भी करवाया, जिसे फोर्ट लुई के नाम से जाना जाता था। जिसे फोर्ट लुई के नाम से क्या किया जाना जाता था। सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में ही शाइस्ता खां ने कुछ जगह फ्रांसीसियों को दिया, जहां पर उन लोगों ने अपना प्रसिद्ध चंद नगर की कोठी का निर्माण करवाया था। प्रसिद्ध चंद नगर की कोठी का क्या करवाया था? निर्माण करवाया था। आगे चल के देखेंगे कि यूरोप में डचों और फ्रांसीसियों के बीच में प्रतिद्वंद बढ़ गया। यानी यूरोप देश में डच और फ्रांसीसियों के बीच में क्या हो रहा था? प्रतिद्वंदिता हो रही थी। जिस क्रम में सोलह सौ तिरानवे ईस्वी में क्या हुआ कि डचों ने पौंडीचेरी पर क्या कर लिया? कब्जा कर लिया। डचों ने पौंडीचेरी पर कब्जा कर लिया, लेकिन उसके बाद सोलह सौ संतानवे ईस्वी में, ठीक चार साल के बाद सोलह सौ संतानवे ईस्वी में रिजविक की संधि हुई। इस रिजविक के संधि के तहत पौंडीचेरी जो है वो फिर से फ्रांसीसियों को मिल गया। आगे देखते हैं कि 1701 ईस्वी में पौंडीचेरी की सभी बस्ती का मुख्यालय, यानी कि 1701 ईस्वी में फ्रांसीसियों सब, फ्रांस की सभी बस्तियों का मुख्यालय जो है वो पौंडीचेरी को बनाया गया। पौंडीचेरी को यानी कि फ्रांसीसियों की जितनी भी बस्ती भारत में थी उसका मुख्यालय किसे बनाया गया? तो पौंडीचेरी को बनाया गया। और फ्रैंक मार्टिन, जिसे फ्रांसिस मार्टिन भी कहा जाता है, उसे फ्रांसीसी मामलों का महानिदेशक नियुक्त किया गया। क्या किया गया कि 1701 ईस्वी में फ्रांस की जितनी भी बस्तियां थी, यानी कि फ्रांसीसी बस्तियों का मुख्यालय पौंडीचेरी को बनाया गया और फ्रैंक मार्टिन या फिर फ्रांसिस मार्टिन को फ्रांसीसी मामलों का महानिदेशक भी नियुक्त किया गया। आगे चल कर के देखेंगे कि चंद्रनगर के प्रमुख गवर्नर के रूप में फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले को भेजा गया। चंद्रनगर के प्रमुख गवर्नर के रूप में फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले को भारत भेजा गया और भारत में फ्रांसीसी शक्ति तथा साम्राज्य का विस्तार गवर्नर ड्यूमा और गवर्नर डुप्रे के काल में ही हुआ था। क्या हुआ था कि भारत में फ्रांसीसी शक्ति और साम्राज्य का विस्तार गवर्नर ड्यूमा और गवर्नर डुप्ले के ही काल में हुआ था। इस तरह से जाकर के और आगे अगर देखा जाए तो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में क्या हो गया कि अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में प्रतिस्पर्धा बढ़ी और वो प्रतिस्पर्धा बढ़ते बढ़ते और युद्ध के में परिणत हो गई, यानी कि युद्ध का रूप उसने धारण कर लिया। तो इस प्रकार से फिर अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में युद्ध हुए। अब इसमें हम लोग देखेंगे कि अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में युद्ध हुए, तो इसमें प्रथम कर्नाटक युद्ध को देखेंगे। सबसे पहले सबसे पहले किसको देखेंगे? प्रथम कर्नाटक युद्ध को। प्रथम कर्नाटक युद्ध जो हुआ था वो 1746 से 48 के बीच में हुआ था, यानी कि 1746 ईस्वी से लेकर 1748 ईस्वी के बीच में प्रथम कर्नाटक युद्ध चला था। ये अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था। फ्रांसीसी के उस समय गवर्नर डुप्ले थे, फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले थे, तो ये अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था। ये हुआ था 1740 ईस्वी में। 1740 ईस्वी में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का जो युद्ध चल रहा था, उस युद्ध का परिणाम जो था, उसी का विस्तार जो था वो भारत में प्रथम कर्नाटक युद्ध था। और इसमें हम लोग देखेंगे कि अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में ये ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के लिए जो युद्ध चल रहा था उसका विस्तार यहाँ पर हुआ और इसकी एक संधि हुई, दोनों की क्या हुई, संधि हुई। और संधि के परिणाम स्वरूप संधि जो थी उसका नाम था एक्स ला सैंपल। अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में प्रथम कर्नाटक युद्ध के बाद क्या हुई कि एक संधि हुई जिसका नाम था एक्स ला सेपल संधि, जिस संधि से ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार का युद्ध जो था वो समाप्त हो गया और भारत में प्रथम कर्नाटक युद्ध भी क्या हो गया, समाप्त हो गया। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि संधि के अनुसार भारत में मद्रास जो था वो अंग्रेजों को मिला और अमेरिका में लुईबर्ग जो था वो फ्रांसीसियों को मिला। तो इस प्रकार से ये युद्ध जो था वो समाप्त हो गया।
अब देखेंगे हम लोग द्वितीय कर्नाटक युद्ध को। द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो है वो सत्रह सौ उनचास से लेकर सत्रह सौ चौवन के बीच में हुआ, यानी पाँच वर्षों तक ये युद्ध चला। हम लोग देख रहे हैं कि प्रथम कर्नाटक युद्ध जो है वो 1748 में ख़त्म हो रहा है और सत्रह सौ उनचास में फिर से द्वितीय कर्नाटक युद्ध की शुरुआत हो जा रही है, जो कि पाँच वर्षों तक सत्रह सौ चौवन तक चल रहा है। द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो था वो हैदराबाद और कर्नाटक के उत्तराधिकार के लिए लड़ा गया था। हैदराबाद और कर्नाटक के उत्तराधिकार के लिए लड़ा गया था युद्ध, द्वितीय कर्नाटक युद्ध, जो कि अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में लड़ा गया था। अंग्रेजी गवर्नर क्लाइव थे और फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले थे। इस युद्ध में फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले की हार हुई थी और इसके बाद अंग्रेजों ने ये प्रस्ताव भेजा था फ्रांसीसी सरकार को कि डुप्ले को वापस बुला लिया जाए। तो इस युद्ध में क्या किया गया कि डुप्ले को वापस बुला लिया गया। डुप्ले के बाद अगला जो गवर्नर आया उसका नाम था गोडेहू। गोडेहू जो था वो अगला गवर्नर आया सत्रह सौ चौवन ईस्वी में। और उसके बाद गोडेहू और अंग्रेजों के बीच में एक क्या हुई, संधि हुई, जिसे पौंडीचेरी के संधि के नाम से जाना जाता है। और पौंडीचेरी के संधि के बाद से देखा जाए तो द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो हुआ वो समाप्त हो गया। अब देखते हैं हम लोग तृतीय कर्नाटक युद्ध को। तृतीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ छप्पन से लेकर के सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक चला, यानी कि द्वितीय कर्नाटक युद्ध के ठीक दो वर्ष के बाद से तृतीय कर्नाटक युद्ध जो है वो शुरू हो गया, ये सत्रह सौ तिरसठ तक चला। इसका कारण क्या था? तो यूरोप में अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के बीच सप्तवर्षीय युद्ध चल रहा था, जिसके कारण भारत में भी अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में मतभेद की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि भारत में तत्कालीन कारण इसका क्या बना। तो भारत में इसका तत्कालीन कारण बना कि सत्रह सौ छप्पन में एडमिरल तथा लॉर्ड क्लाइव ने चंद्रनगर पर अधिकार कर लिया। क्या कर लिया? चंद्रनगर पर अधिकार कर लिया, जो कि तृतीय कर्नाटक युद्ध का कारण बना। इसके बाद देखेंगे कि 1760 ईस्वी में बॉडी वॉश का युद्ध हुआ, जो कि अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ। अंग्रेजों का नेतृत्व आयरकूट कर रहे थे और फ्रांसीसियों का नेतृत्व लाली कर रहे थे, जिसमें फ्रांसीसियों की क्या हुई? हार हुई, जिसमें फ्रांसीसियों की हार हुई और अंग्रेज इसमें विजयी हुए। इस युद्ध की समाप्ति कैसे हुई? तो युद्ध की समाप्ति पेरिस संधि से हुई, जो कि सत्रह ईस्वी में हुई। पेरिस की संधि सत्रह ईस्वी में हुई और इसी से तृतीय कर्नाटक युद्ध की समाप्ति भी हो जाती है। आगे चल करके हम लोग देखेंगे कि इस संधि के तहत भारत में अंग्रेजों ने चंद्रनगर को छोड़ करके फ्रांसीसियों के बाकी जो क्षेत्र थे वो उन्हें लौटा दिए, जो कि फ्रांसीसियों के क्षेत्र आज़ादी तक उनके पास में बने हुए थे, यानी भारत के स्वतंत्र होने तक उनके पास में बने हुए थे। तो युद्ध की समाप्ति पेरिस संधि से हुई, जो कि सत्रह में हुई थी। इस तरह से हम लोग फ्रांसीसियों को भी देख लिए। हम लोग भारत में आने वाली विदेशी कंपनियों के क्रम को देखेंगे कि कब कब कौन कौन सी कंपनियां आई। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी सबसे पहले आई, जो कि सत्रह, जो कि चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत में आई। इसके बाद अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ ईस्वी में, डच ईस्ट इंडिया कंपनी 1602 ईस्वी में, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1616 ईस्वी में। इसके बाद फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी आई सोलह ईस्वी में और सबसे लास्ट में स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई, जो कि 1731 ईस्वी में आई थी। तो ये जो है हमारा क्रम है कि पहले पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी आई, फिर अंग्रेज, फिर डच, फिर डेनिश, फिर फ्रांसीसी और फिर स्वीडिश। इस क्रम में ये यूरोपीय व्यापारी कंपनियां भारत में व्यापार करने के लिए आई। अब इसके बाद हम इस चैप्टर से संबंधित कुछ क्वेश्चन को देखेंगे, कुछ प्रश्नों को देखेंगे जो कि bpsc के द्वारा पूछे गए हैं। तो bpsc द्वारा पूछे हुए क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। अब हम लोग bpsc द्वारा पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे। तो यहाँ पर देखते हैं कि पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ था। ये क्वेश्चन 2001-2 में पूछा गया है। तो पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ था? तो हम लोग देखें कि भारत में पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय जो है वो फ्रांसिस्को दी अल्मीडा हुआ था। कौन हुआ था? फ्रांसिस्को दी अल्मीडा हुआ था। इसके आगे देखते हैं कि बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली नदी का उपयोग कौन करता था? ये सवाल 2019 में पूछा गया है। तो कौन करता था? पुर्तगाली करते थे। हुगली नदी का डकैती हेतु प्रयोग पुर्तगाली किया करते थे। आगे देखते हैं कि किस अंग्रेज को जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था। उन्नीस सौ पंचानवे में ये पूछा गया है। तो हॉकिंस, कैप्टन हॉकिंस को जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था। भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा गया है ये। तो पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित की थी। पहली फैक्ट्री कहाँ? सूरत में स्थायी फैक्ट्री स्थापित की थी।
किस मुगल शासक के समय सर थॉमस रो भारत आया था? सर थॉमस रो 2022 में पूछा गया सवाल है ये। सर थॉमस रो किस मुगल शासक के समय में भारत आया था? तो 1615 में थॉमस रो भारत आया था और 1616 के जनवरी में अजमेर में जहांगीर के दरबार में गया था। तो किसके दरबार में? जहांगीर के दरबार में भारत आया था। आगे देखते हैं यहाँ पे प्रश्न है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? कहाँ? पटना में। ये सवाल 2019 में पूछा गया है। तो इसका जवाब होगा 1632 ईस्वी में। कब? तो 1632 ईस्वी में। और ऐसा जो है तो इस सवाल का जवाब किसी पुस्तक में देखने को नहीं मिलता है कि कब उसको स्थापित किया गया था, लेकिन bpsc इस सवाल को अनेकों बार पूछ चुकी है और हमेशा ही उसका जवाब क्या होता है? 1632 होता है। इसलिए इसका जवाब क्या होगा? 1632 ही होगा, क्योंकि bpsc ने इसको 1632 इसका जवाब माना है। आगे देखते हैं कि प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तत्कालीन कारण था। 2000 में ये सवाल पूछा गया है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध का तत्कालीन कारण कौन सा था? तो अंग्रेजों के द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण, अंग्रेजों के द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण कर लिया गया था, तो यही उसका क्या था? तत्कालीन कारण था। क्या था? तत्कालीन कारण था। आगे देखते हैं कि 1760 का प्रसिद्ध वाडिवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? 2020 में पूछा गया सवाल है। 1760 का प्रसिद्ध वाडिवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? तो फ्रांसीसियों के द्वारा, फ्रांसीसियों के खिलाफ लड़ा गया था। किसके खिलाफ? फ्रांसीसियों के खिलाफ लड़ा गया था। आगे देखते हैं किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था? ये भी 2000 में पूछा गया है। तो थॉमस बेस्ट ने, थॉमस बेस्ट ने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था। आगे देखते हैं कि अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? ये उन्नीस सौ पंचानवे और 2005 में पूछा गया है। तो अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? तो बिहार। कौन सा क्षेत्र था? बिहार था, जो कि अफीम उत्पादन हेतु अंग्रेजी शासनकाल में प्रसिद्ध हुआ करता था। तो इस प्रकार से हम लोग bpsc द्वारा पूछे हुए प्रश्नों को देखें। तो इस तरह से सवाल bpsc में पूछे जाते हैं। हम लोग रोज अपने इस सीरीज में क्या करेंगे कि पहले पढ़ाई करेंगे और उसके बाद से इसके क्वेश्चन और आंसर को देखेंगे कि bpsc द्वारा कौन से प्रश्न को पूछा गया है, जिससे हमें क्या होगा कि एक अनुमान मिल जाएगा कि हाँ, हम क्या पढ़ाई कर रहे हैं, bpsc किस तरह के सवालों को पूछती है।
तो इसको देखिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इसमें कंजूसी नहीं कीजिएगा। और तब तक के लिए धन्यवाद।